हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। South Africa बनाम नीदरलैंड आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का 15वां मुकाबला खेला जाने वाला है और इस वर्ल्ड कप में हमारे प्रेडिक्शन बहुत ही शानदार जा रहे हैं। क्या अफगानिस्तान की तरह नीदरलैंड भी South Africa को हरा पाएगी या फिर South Africa एक और बड़ी जीत दर्ज करेगी? ढूंढेंगे इसी सवाल का जवाब। और हमारी फैंटेसी टीम किस तरीके से दिखने वाली है, कौन कौन से प्लेयर इस मैच में परफॉर्म कर सकते हैं, किन पे हम नज़र बना के रख सकते हैं, वो भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बहुत ही छोटी कमाल की वीडियो है, पूरा देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। वीडियो को मत लाइक करो, चैनल को मत सब्सक्राइब करो, बस पूरा देख लेना। आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं आज के हमारे गिव अवे क्वेश्चन की, जिसका जवाब देखिए आप 100 रुपए का कैश इनाम सीधे सीधे जीत सकते हो। आपको करना कुछ नहीं है, गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सबसे पहले वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। तो आज का सवाल ये है कि एडम मकरम इस मैच में कितनी बाउंड्रीज लगाएंगे, चौके और छक्के मिला के। ठीक है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मकरम कितनी बाउंड्रीज लगाएंगे। पिच रिपोर्ट से शुरुआत करते हैं तो ये जो मुकाबला है धर्मशाला में खेला जाने वाला है। 6 मैच हो चुके हैं, जिसमें से 4 मैच चेस और 2 मैच डिफेंड हुए हैं। 230 के आसपास का एवरेज स्कोर है। 6 में से 3 बार 200 से नीचे का और 2 बार 300 प्लस का टोटल बना है। यानी कि या तो यहाँ पर हाई स्कोरिंग गेम होते हैं या फिर लो स्कोरिंग गेम होते हैं, यानी कि डुअल नेचर हमें विकेट का देखने को मिलता है। आखिरी मुकाबला जो खेला गया था यहाँ पर 10 अक्टूबर को इंग्लैंड ने 364 बनाया था और दूसरी पारी में टीम बांग्लादेश की सामने थी 227 पे ऑल आउट हो गई थी। 12 विकेट पेसर्स को 7 विकेट स्पिनर्स को मिले थे। इसी वर्ल्ड कप का एक और मैच खेला गया, 166 पे अफगानिस्तान ऑल आउट हो गई और जो है बांग्लादेश ने जीत लिया मैच। 7 विकेट पेसर्स को 6 विकेट स्पिनर्स को मिले। उससे पहले 2017-2016 में मैच खेले गए, वहां पर भी पेसर्स ने अच्छा किया, बल्लेबाज स्ट्रगल किए और स्पिनर्स ने भी विकेट चटकाए। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि यहाँ की विकेट पेसर्स को भी मदद करती है और स्पिनरों को भी मदद करती है, बल्लेबाज भी कभी कभी इंजॉय करते हैं, जैसे कि आखिरी मुकाबले में 364 यहाँ पर बना था। विकेट का डुअल नेचर हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर विकेट में काफ़ी ज़्यादा हमें बाउंस देखने को मिलता है, स्विंग देखने को मिलता है और बैटिंग करना पहली पारी में उतना ज़्यादा आसान नहीं रहता है। जैसे जैसे गेम आगे बढ़ता है बैटिंग थोड़ा आसान होते जाता रहता है और चेसिंग टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। कभी कभी हाई स्कोरिंग गेम भी हो जाते हैं। इस मैच में भी 300 के आसपास का टोटल देखने को मिल सकता है। इन 6 मुकाबलों में 58 विकेट पेसर्स को मिले हैं और 24 विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। ये है पेस बनाम स्पिन आंकड़ा। हेड टू हेड बैटल्स की बात की जाए तो 7 मैच अफ्रीका और नीदरलैंड के बीच हो चुके हैं, जिसमें से 6 जो है अफ्रीका जीती है और एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं निकला है। South Africa की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो 2 मैच खेले हैं, दोनों जीत चुके हैं। पहले इन्होंने श्रीलंका को हराया, 428 का टोटल खड़ा किया, बड़ी जीत, 100 रनों से ज़्यादा की जो है बड़ी जीत इन्होंने दर्ज की। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया सामने थी, उनके सामने भी 300 प्लस का टोटल खड़ा किया एक टफ विकेट पे और वहां पर 177 पे ऑल आउट करके एक और 100 रनों से ज़्यादा की बड़ी जीत जो है ऑस्ट्रेलिया के सामने इन्होंने दर्ज की। बहुत ही शानदार खेल का प्रदर्शन और इस वर्ल्ड कप में अफ्रीका डोमिनेट करते हुए नजर आ रही है। इनके बल्लेबाज बहुत अच्छे फॉर्म में है, क्विंटन डिकॉक 2 सेंचुरी जड़ चुके हैं, टेम्बा बोम्बा भी ठीक ठाक फॉर्म में है, मकरम सेंचुरी जड़ चुके हैं, वंडर डसन सेंचुरी जड़ चुके हैं, मिलर और क्लासेन भी अच्छे टच में है। अभी इन्हें टेस्ट अच्छे से करने का मौका नहीं मिला इस वर्ल्ड कप से पहले, इन्होंने भी रन किए हैं, अभी एक बड़ी पारी खेल कर आ रहे हैं क्लासेन। तो बल्लेबाजी इस वक्त इनकी स्ट्रेंथ है। वही गेंदबाजी में रबाड़ा का फॉर्म जो है इस टीम के लिए सबसे बड़ा जो है प्लस पॉइंट है। उसके अलावा नगीड़ी भी अच्छा साथ निभा रहे हैं, शमसी और गेराल्ड कोइजे में से कोई एक खेलेगा, महाराज अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, मार्को जेंसन लगातार 2-4 विकेट हर मैच में निकाल रहे हैं, तो गेंदबाजी भी बहुत ही कमाल की हो रही है। बहुत ही ज़बरदस्त प्रदर्शन यहाँ पे अफ्रीका की टीम करते हुए नजर आ रही है। आइए इनकी तरफ से प्लेयर पिक कर लेते हैं। तो पहली पिक क्विंटन डिकॉक, एक और बड़ा नॉक आ सकता है, बैक टू बैक 2 सेंचुरी आ चुकी है, थर्ड सेंचुरी इन रो आ सकती है और क्विंटन डिकॉक इस मैच में चल सकते हैं। दूसरी पिक जो है वो है वॉन्डर डर्सन, जो अभी 2 मैच पहले ही यानी कि श्रीलंका के खिलाफ इन्होंने सेंचुरी जड़ी थी और अच्छे टच में पिछले मैच में भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी नजर आए थे, उससे पहले भी हाफ सेंचुरी है, इस मैच में भी अच्छा करते हुए नजर आ सकते हैं। बहुत ही कमाल के खिलाड़ी, बहुत ही कमाल के फॉर्म में है। तीसरी पिक एडन मकरम, अभी पहले मैच में 106 बनाया और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ताबड़तोड़ 56 रन बनाया और इस मैच में भी ताबड़तोड़ रन बनाते हुए नजर आ सकते हैं। 175 रन और 2 विकेट, इनका जो बेस्ट परफॉर्मेंस है वो नीदरलैंड के खिलाफ ही आया था और 2 मैच खेले नीदरलैंड के खिलाफ, दोनों ही मैच में इन्होंने रन किया है, विकेट लिया है। 2 मैचों में 226 का एवरेज है इनका, 2 विकेट भी है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं। उसके बाद मार्को जेंसन हमारी अगली पिक हैं, 26 run 2 wicket, 12 run 2 wicket, 47 run 3 wicket, 32 run 5 wicket, बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है, रन भी बना रहे हैं, विकेट भी ले रहे हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर इस मैच में अच्छी गेंदबाजी और बल्लेबाजी कर सकते हैं। उसके बाद जो है कगिसो रबाडा हमारी अगली पिक है, जो कि 3-3 विकेट 2-2 विकेट हर मैच में ले रहे हैं और इस मैच में भी 2-3 विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं, बहुत ही कमाल के फॉर्म में। साथ ही साथ लुंगी नगीड़ी भी हमारी टॉप फैंटेसी पिक की सूची में आते हैं, जो कि लगातार विकेट्स ले रहे हैं और इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी करते हुए 3-4 विकेट ले सकते हैं। आइए बात करते हैं नीदरलैंड की, तो 2 मैच खेले हैं, दोनों ही हार चुके हैं और पाकिस्तान को ये कड़ी टक्कर देते हुए नजर आए थे और अभी हाल ही में अफगानिस्तान ने इंग्लैंड को हराया है, तो ऐसे में नीदरलैंड भी अगर थोड़ा परफॉर्म करे तो फिर अफ्रीका जैसी टीम को हरा सकती है। यहाँ ये क्रिकेट है भैया, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। इनके पास स्टार प्लेयर भी हैं, विक्रमजीत सिंह, एकरमैन, वैस डिलीट, बहुत ही कमाल के इनके पास ऑलराउंडर्स हैं। साथ ही साथ नीचे देखा जाए तो स्कॉट एडवर्ड जो इस टीम के कैप्टन है, वैन विक बहुत ही कमाल के ऑलराउंडर, इनके पास ऑलराउंडर्स की टोली है, 8-9 बॉलिंग विकल्प है, साथ ही साथ ऊपर से नीचे तक सभी बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो टीम बहुत ही ज़बरदस्त नजर आ रही है। अब देखते हैं कि किस तरीके से और कितने अंतराल से ये टीम जो है South Africa से हारती है या फिर उनको हराती है। टॉप फैंसी पिक की बात की जाए तो इनकी तरफ से पहले पिक विक्रमजीत सिंह, जिन्होंने पहले मैच में हाफ सेंचुरी जड़ी थी और बहुत ही कमाल के फॉर्म में है। South Africa के खिलाफ एक मैच में 45 का स्कोर भी इन्होंने किया था। उसके बाद जो दूसरे पिक एकरमैन, आखिरी मुकाबले में 69 इन्होंने किया था, उससे पहले 17 रन 2 विकेट, बैटिंग से अच्छा करें, बॉलिंग से अच्छा करें। उसके अलावा जो है बैस डी लीड 67 रन 4 विकेट पहले मैच में, दूसरे मैच में 18 रन 1 विकेट, बहुत ही कमाल के ऑलराउंडर, 2-2 3-3 4-4 विकेट लेने के साथ साथ सेंचुरी भी जड़ते हैं, हाफ सेंचुरी भी लगाते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर है, राइट हैंड बैटिंग करते हैं। उसके अलावा इनकी तरफ से एक और पिक है मैकरन, जो कि बहुत ही कमाल के गेंदबाज हैं, आखिरी मुकाबले में 2 विकेट लिया था और इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। तो हमारी फैंसी टीम कुछ इस तरीके से नजर आ सकती है, जिसके कैप्टन हैं क्विंटन डिकॉक और वाइस कैप्टन है मकरम। आप यहाँ पे क्लासन की जगह लुंगी नगिड़ी या फिर केशव महाराज को टीम में ऐड कर सकते हो। टॉस के बाद वो मैं डिसाइड करूंगा, स्क्रीनशॉट ले लेना। रिस्की टीम की बात की जाए तो यहाँ पर कैप्टन है बैस डिलीट और वाइस कैप्टन है वंडर डसन। यहाँ पर भी एक आध दो चेंज टॉस के बाद हो सकते हैं, तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। विनर की बात की जाए तो उससे पहले मैं आपसे अनुरोध करना चाहूँगा कि हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर ही असली प्रेडिक्शन आता है। मैच से 1-1.5 घंटे पहले वहाँ पर मैं फाइनल वर्डिक्ट डालता हूँ, फाइनल टीम भी वहीं पर आती है और भी बहुत सारे प्रेडिक्शन वहाँ पर कवर किए जाते हैं। तो फटाफट हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। तो इस मुकाबले में South Africa के जीतने के चांसेस 90% है और 10% नीदरलैंड के हैं। और मुझे भी लग रहा है कि South Africa की टीम ये मुकाबला एक बड़े अंतराल से जीत सकती है। जी हाँ, according to me South Africa may be the winner of this match. बाकी cricket is the game of uncertainty, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीत सकती है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।